आज की वीडियो में हम उस स्कूल की बात करेगे जहां पर इंडियन आर्मी की स्पेशल फोर्स यानि पैरा स्पेशल फोर्स के कमांडोस को ट्रेन किया जाता है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर 12 स्पेशल फोर्स इंडियन आर्मी की स्पेशल फोर्स यूनिट है जैसे 1966 में रेस किया गया और ये इंडियन आर्मी की पेराशूट रेजिमेंट के अंडर आती है पेरा कमांडो की इनिशल बटैलियन को सेट अप करने के कुछ सालों बाद ही इनने री और्गनाईज करने की जरूरत महसूस हुई और फाइनली इसे 1st एपरिल 1993 में हिमाचल प्रदेश के नहान में सेट अप किया गया था और उस समय इसका नाम था SFTW यानि Special Forces Training Wing इस विंग को सेट अप करने का रीजन था एक्जिस्टिंग 3 पेराशूट कमांडो बटैलियन को अप्ग्रेट करना तू मोर वर्सेटाइल स्पेशल फोर्सेज जो कैपेबल हो इन कंड़क्तिंग अ वाइड वराइटी ऑफ स्ट्रेजिक और ऑपरेशनल टास्क्स बोथ overt and covert in war and low intensity conflict situations December 1997 में इस विंग को री और्गनाईज किया गया और इसको नाम दिया गया that is Special Forces Training School आज SFTS इंडियन आर्मी का प्रीमियर केटेगरी A Training Institute है जो पेराशूट रेजिमेंट के कमांडोस को Special Operations के लिए ट्रेन करता है The SFTS trains them in covert operations, reconnaissance and wrecky missions, counter insurgency, urban and jungle warfare, insertion and exertion methods and surprise ambush attacks इस school का Commandant Major General Rank Officer होता है और यही officer Chief Instructor भी होता है SFTS is a Center of Excellence for Special Forces Training and is also nominated as Nodal Agency for Training with Special Forces of Friendly Foreign Countries SFTS में पैरा कमांडोस के अलावा friendly foreign countries जैसे United Kingdom, Turkmenistan, Seashells, United States, Sri Lanka, Russia, France, Bangladesh और Thailand के कमांडोस भी इस school में training और joint exercise के लिए आते है इस school का motto है सौरियम दक्षम युद्धे जिसका मतलब है courage and competence in war और currently इस school में yearly करीब 800 officers, JCOs और ORs ट्रेनिंग के लिए आते है The expansion of SFTS is under consideration with 1500 acres and soon SFTS will be having its own airfield to train the soldiers for para jumps तो like करे हमारी वीडियो को और हमेशा की तरह हमारी वीडियो को share करते रहे मिलते हैं अगली वीडियो में